बस एक सीटी खिचड़ी और चोखा बन करके तैयार। इसके लिए हम यहाँ पर उसना चावल ले रहे हैं एक कप और अरहर की दाल ले रहे हैं आधा कप। इन दोनों को हम अच्छी तरह से धो लेंगे और कुकर में डालेंगे। इसमें प्याज एक, टमाटर एक काट करके डालेंगे, साथ में तीन चार हरी मिर्च भी काट करके डाल देंगे। और यहाँ पर हम लहसुन, धनिया, जीरा का पेस्ट डाल रहे हैं। आप चाहे तो लहसुन के साथ में पाउडर मसाला भी डाल सकते हैं। हल्दी एक चम्मच, तेज़पत्ता और नाप करके छः कप पानी डालेंगे इसमें। और चोखा के लिए इसमें चार आलू डाल रहे हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। और बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे एक सीटी लगा देंगे। एक सीटी लगने के बाद दस मिनट इसे रेस्ट देंगे और इसके ढक्कन को खोल देंगे। इसके गैस निकालने के लिए इसके ऊपर पानी डालेंगे और तो चलिए सबसे पहले हम चोखे का आलू निकाल लेते हैं और इसका, इसे हम आलू को थोड़ा सा पका लेते हैं आग पर। इससे थोड़ा सा आलू में सोनापन आ जाएगा। खिचड़ी में हम सरसों तेल डाल करके लाल मिर्च और जीरा का यहाँ पर तड़का लगाएँगे। इसका छौंका लगा दिए। अब हम आलू को इधर छील करके और इसका चोखा बना लेते हैं और इसे मसल लेंगे हम। और इसमें हरा मिर्चा, प्याज, सरसों का तेल और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये हमारा चोखा बन करके तैयार हो गया, बिल्कुल सिंपल और सादा चोखा। खिचड़ी में पापड़ का होना बहुत ज़रूरी है, तो यहाँ पर हम पहले पापड़ को तल लेते हैं। और चलिए अब हम खिचड़ी सर्व करते हैं। तो पहले हम यहाँ पर खिचड़ी ले लेंगे और उसमें घी डालेंगे। घी के बिना तो खिचड़ी बिल्कुल ही अधूरा है। साथ में रोटी, चोखा, सब्जी, पापड़, अचार। अगर आप चाहे तो इसके साथ प्याज भी ले सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।